अराई थाना अंतर्गत जमीन विवाद को लेकर दो पक्षों में हुए आपसी झगड़े में गोली लगने से महिला की मौत हो गई, जिसकी निष्पक्ष जांच कराने की मांग रखी है। आरोपियों को सजा दिलाने के लिए ग्रामवासियों ने आज ajmer एस पी कार्यालय पर प्रदर्शन किया है और पुलिस कप्तान कुंवर राष्ट्रदीप को ज्ञापन सौंपा। ग्रामवासियों का कहना है कि लड़ाई में कुछ दिनों पहले हुए जमीन के आपसी विवाद में श्याम सिंह द्वारा चलाई गई गोली से प्रताप कंवर को लग गई, जिससे उसकी मौके पर ही मृत्यु हो गई। लेकिन आरोपियों द्वारा षड्यंत्र रचकर कतार जाट नामक युवक को फंसाया जा रहा है। इसी की निष्पक्ष जांच को लेकर आज ग्रामवासी ajmer पुलिस कप्तान से मिले और न्याय की गुहार लगाई।
वो उसमें करतार चौधरी को गलत फंसाया जा रहा है, उसको रास्ता रोककर उसकी मारपीट करने लगे और वो छुड़ाकर भागने की कोशिश किया तो उसकी राजपूत समाज ने उनकी माँ का खुद खुद ने हत्या करके उसको क्लेम लगाने के फंसाने के चक्कर में करतार चौधरी को फंसाया जा रहा है। इसकी निष्पक्ष जांच की जाए ताकि निर्दोष आदमी को इसकी सज़ा न मिले, यही एस पी साहब से हम चाहते हैं।
कौन है वो दूसरा पक्ष?
दूसरा पक्ष है राजपूत समाज से श्याम सिंह राठौड़, धौलपुरिया गांव से
क्या नाम है? आपने मुकदमा दर्ज कराया?
मुकदमा दर्ज करा दिया
आज किससे मिलने आए?
एस पी साहब से।
क्या चाहते हो आप?
उनके परिवार के पूरे परिवार का नाम लिख दिया और ये हत्या करने का करतार चौधरी और बागचंद चौधरी इनका हाथ नहीं है। उनके परिवार ने, उनकी बुढ़ी कम से कम सौ साल की डोकरी थी, खुद नहीं मारकर उसको फंसाया गया। ये गलत झूठा आरोप लगा रहे हैं, झूठा आरोप लगा रहे करतार चौधरी और बागचंद चौधरी के ऊपर।
वो आरोप लगा रहे झूठा।
जो घटनाक्रम हुआ है उस सिलसिले में आज जिला कलेक्ट्रेट में हम एस पी साहब से मिलने आए हैं और एस पी साहब से हम यही आग्रह कर रहे हैं कि जो भी दोषी हो उनको सजा हो, निष्पक्ष लोगों को इसमें नहीं फंसाया जाए, निष्पक्ष लोगों को नहीं फंसाया जाए, दोषियों को सजा हो तो इसका दूध का दूध और पानी का पानी हो।
क्या घटना हुई?
कल एक आपस में विवाद था तो गांव में था, कोई जमीन का पुराना मैटर था
किन किन के बीच?
कर, कर, करतार चौधरी और
उनके,
बताओ ना आप।
करतार चौधरी था और
और
राजपूत
राजपूत श्याम सिंह, आपस में इनके विवाद शुरू से चल रहा था, आज नहीं पुराने समय से चल रहा था।
श्याम रास्ता रोककर करतार चौधरी को।
तो गांव में छुटमुट देखो ये होता रहता है, ऐसा नहीं गांव में आपस में आपसी भाईचारा बहुत बड़े स्तर पे है, लेकिन आपस में इन दो परिवारों में मनमुटाव था और वो जमीन को लेके था। और कल जो भी हुआ वो गलत हुआ। हम भी
क्या हुआ, बात पूरी बताओ ना, क्या हुआ था कल?
एक बुजुर्ग महिला की वहाँ जो घटना घटी और कहते हैं कि वो हत्या हो गई बुजुर्ग महिला की, तो जो भी हुआ गलत हुआ, लेकिन जो भी है दोषी उनको सजा हो, निर्दोष लोगों को नहीं हो।
तो पुलिस पे शिकायत करी थी आपने, क्या कार्रवाई नहीं कर रही आपकी तो?
नहीं, पुलिस से हम हमारे जितने लोगों को था उन्होंने आठ लोगों को मुकदमा किया है, पुलिस ने उठा लिया सबको, सारे वहाँ थोड़ी थे मौके पे।
अच्छा अच्छा, तो आप क्या चाहते हो?
हम चाहते हैं इसमें जो हो, वो वाजिब कार्रवाई हो, दूध का दूध पानी का पानी हो, ऐसा नहीं गलत लोगों को फंसाया जाए।
कौन कहाँ की घटना है?
ये धौलपुरी आ रही की।
SWAMINEWS के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के लिए यूट्यूब पर SWAMINEWS को सब्सक्राइब करें। साथ ही शहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। यह न्यूज आपको कैसी लगी, इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमूल्य सुझाव दीजिए और इस वीडियो को लाइक व शेयर करें।